हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। इस वीडियो में जो टॉपिक अब हम स्टडी करने जा रहे हैं that is Allport's trait theory. Reality में क्या है कि पर्सनैलिटी की हमें चार थ्योरीज स्टडी करने को मिलती हैं, जिसमें से थ्योरी नंबर टू कौन सी है, ट्रेट थ्योरी। और ट्रेट थ्योरी का जो फर्स्ट पार्ट है वो आलपोर्ट का दिया हुआ है। आलपोर्ट एक पर्सन है जिन्होंने ट्रेट थ्योरी दी है। तो ट्रेट थ्योरी को बनाने में आलपोर्ट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि आलपोर्ट ने 18,000 पर्सनल क्वालिटीज की बात की है और उन पर्सनल क्वालिटीज के ऊपर ही आलपोर्ट ने बहुत ज्यादा फोकस भी किया है। तो टॉपिक को पूरी तरह से एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये MCOB के नेम से एक प्लेलिस्ट दी हुई है, क्योंकि पर्सनैलिटी के काफी सारे और भी टॉपिक्स हैं और भी वीडियोस हैं जो मैं इसी प्लेलिस्ट में अपडेट करता रहूंगा। तो आप MCOB के नेम से जो प्लेलिस्ट दी हुई है आपको, आप ये भी देखते रहिएगा। तो चलते हैं हमारे टॉपिक की ओर, that is Allport's trait theory. Allport ने पर्सन की क्वालिटीज को, पर्सन की ट्रेट्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहला उन्होंने बोला common traits, second personal disposition. ये जो कॉमन ट्रेट्स है इसके ऊपर आलपोर्ट का कोई ज्यादा फोकस नहीं है। आलपोर्ट ने रियलिटी में जिसके ऊपर ज्यादा काम किया है वो है पर्सनल डिस्पोजिशन, पर फिर भी हम कॉमन ट्रेट्स की बात कर लेते हैं। तो आलपोर्ट के अकॉर्डिंग ये वो क्वालिटीज हैं, ये वो ट्रेट्स हैं जो एक कैटेगरी के सभी लोगों में पाई जाती हैं, जिसके बिहाफ पर हम उन लोगों की आपस में कंपैरिजन भी आसानी से कर पाते हैं। देखो नाम ही देखो, कॉमन ट्रेट्स, कॉमन सी गुण है, कॉमन से क्वालिटीज हैं, तो ये हर प्रकार के लोगों में कॉमनली पाई जाती हैं, जिनके बेस पर आप उन लोगों की क्वालिटीज को, उन लोगों की पर्सनैलिटीज को आपस में कंपैरिजन भी कर पाते हो। फॉर एग्जांपल मैं बात करूं डोमिनेंस, पावर की, तो हम सिंपल सी कभी-कभी कह सकते हैं ना कि उस इंसान की पावर दूसरे इंसान की पावर से ज्यादा है, वो इंसान ज्यादा डोमिनेंस है। तो ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल है। अब हम बात करते हैं सेकंड पार्ट की, जिसके ऊपर आलपोर्ट ने बहुत ज्यादा फोकस किया है, that is personal disposition. Allport ने बोला कि ये ऐसी क्वालिटीज हैं जो एक कैटेगरी के सभी लोगों में नहीं पाई जाती, ये एक स्पेशल पर्सन तक ही लिमिट होती है। ये वो क्वालिटीज हैं जो सभी लोगों में नहीं पाई जाती, एक कैटेगरी के एक स्पेशल पर्सन तक ही ये लिमिट होती है। तो इसीलिए ये ऐसी क्वालिटीज हैं जिनके बेस पर आप लोगों का आपस में कंपैरिजन नहीं कर सकते। आलपोर्ट ने एक बात और भी बोली कि अगर आप कंपैरिजन करना भी चाहते हो तो एक इंसान के डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स को आपको सेलेक्ट करना होगा, उन एंगल्स के बेसिस पर, उन एस्पेक्ट्स के बेसिस पर आप दूसरे इंसान से उसकी कंपैरिजन कर सकते हो, अदरवाइज आप कंपैरिजन नहीं कर सकते।
तो Allport ने एक स्पेशल बात और बोली कि एक पर्सनल के, एक पर्सन की जो क्वालिटीज होती हैं वो 18,000 होती हैं, क्योंकि इन्होंने काफी सारी बड़ी स्टडी की तो देखा कि एक पर्सनल जो डिस्पोजिशन है उसकी जो क्वालिटीज हैं वो कितनी है, 18,000। तो 18,000 क्वालिटीज को इन्होंने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब ये तीन पार्ट्स कौन से हैं, तीन हिस्से कौन से हैं? इन्होंने फर्स्ट उसको नाम दिया cardinal disposition, second central disposition and third secondary disposition. अब बात करते हैं सबसे पहले ये कार्डिनल डिस्पोजिशन क्या है। कार्डिनल को हिंदी में हम बोलते हैं प्रधान। इन्होंने बोला कि ये एक इंसान की ऐसी क्वालिटीज होती हैं जो सभी प्रकार के लोगों में नहीं पाई जाती, ये बहुत ही कम लोगों में पाई जाती हैं। कार्डिनल डिस्पोजिशन की जो हम बात कर रहे हैं ये एक इंसान की ऐसी क्वालिटीज की बात कर रहे हैं जो बहुत कम लोगों में पाई जाती हैं, पर जिन भी लोगों में पाई जाती हैं वो अपनी क्वालिटीज के बेस पर बहुत फेमस होते हैं। ये क्वालिटीज आप छिपा नहीं सकते। जैसे हम बात करें हमारे देश के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी जी की, उनकी जो क्वालिटीज हैं, उनके जो काम करने का स्टाइल है, वो अपने आप में ही उनको पूरे वर्ल्ड में फेमस करके रखा हुआ है। तो बात करें जैसे महात्मा गांधी की, उनका जो अहिंसा और सत्य का रास्ता था उसके बिहाफ पर वो पूरे वर्ल्ड में फेमस हुए। तो ये एक इंसान की ऐसी क्वालिटी है जिसके बेस पर वो पूरे वर्ल्ड में फेमस रहते हैं, बहुत चर्चा में रहते हैं, लोकप्रिय होते हैं, जनता उनको बहुत पसंद करती है। बात करते हैं सेंट्रल डिस्पोजिशन। Allport ने बोला कि ये क्वालिटीज ऐसी हैं जो हर पर्सन में अप्रोक्सीमेटली पाई ही जाती है, कॉमन सी बात कर रही है, हर पर्सन में इस प्रकार की क्वालिटीज पाई ही जाती हैं और इनकी संख्या 5 से 10 होती है। ये क्वालिटीज, ये ट्रेट्स 5 से 10 ही होती हैं। जैसे आपको पता है कि बहुत सारे लोग सोशल हैं, ये बात कॉमन है। बहुत सारे लोग डिप्रेशन में हैं, ये बात भी कॉमन है। बहुत सारे लोगों के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस या तो ज्यादा है या तो बिल्कुल कम है, तो ये बहुत सी कॉमन सी बातें हैं। तो ये हुई हमारी सेंट्रल डिस्पोजिशन। अब हम बात करते हैं सेकेंडरी डिस्पोजिशन। तो Allport ने बोला कि ये वो क्वालिटीज होती है एक इंसान की जिसको आप ज्यादा इंपॉर्टेंस मत दो, जिनके बेस पर आप इंसानों की पर्सनैलिटी को आपस में कंपैरिजन भी नहीं कर सकते। अब ये कौन सी क्वालिटीज हैं, ये कौन सी ट्रेट्स हैं? जैसे लोगों का हेयर स्टाइल, बाल, बालों को रखने का स्टाइल है ना, ईटिंग हैबिट्स, खाने खाने की आदतें है ना, किसी की कपड़े डालने की आदतें। तो ये सेकेंडरी डिस्पोजिशन एक इंसान की ऐसी क्वालिटीज जिसके बेस पर आप किसी की भी पर्सनैलिटी के बारे में ज्यादा एस्टिमेशन नहीं लगा सकते, आप सामने वाले के बारे में पता ज्यादा नहीं लगा सकते। मान लो सामने वाले ने कपड़े ऊपर नीचे डाल रखे हो, गड़बड़ डाल रखे हो या बहुत सुंदर डाल रखे हो, उसके बेस पर आप आजकल किसी की पर्सनैलिटी के बारे में ज्यादा पता नहीं लगा सकते। तो इन्होंने सिंपल सी बात बोली है, सेकेंडरी डिस्पोजिशन ऐसी क्वालिटीज जिसको आप ज्यादा इंपॉर्टेंस मत दो, जो बहुत कम संगत है, बोले तो लेस कंसिस्टेंट। तो ये हेयर स्टाइल हो सकते हैं, काम करने की आदतें हो सकती हैं, खाना खाने की आदतें हो सकती हैं, कपड़े डालने की आदतें हो सकती हैं। तो इसके बेस पर आप पर्सनैलिटी की जो समझ है वो नहीं रख सकते, पर्सनैलिटी के बारे में ज्यादा एस्टिमेशन आप नहीं लगा सकते। तो ये था हमारा सिंपल सा टॉपिक Allport's की ट्रेट थ्योरी को लेकर। तो मैं आपको फिर से लास्ट में कहना चाहता हूं, आप इस प्लेलिस्ट को देखिए, काफी सारी और वीडियोस हैं जो आपको यहां पर भी मिल जाएंगी। तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।